Hello friends, today is the part 8 of structure analysis. इसमें हम Deflection ऑफ TrussES को पढ़ेंगे कि Deflection ऑफ Truss किस किस वजह से निकालते हैं, यूनिट लोड की वजह से, रिलेटिव डिस्प्लेसमेंट दो जॉइंट्स के बीच में, या रोटेशन। ये तीन तरह के जनरली डिस्प्लेसमेंट हम कंसिडर करते हैं। So first of all start with trusses, introduction and its assumption. तो Truss होता क्या है? Truss truss is a structure in which all member are subjected to either tension or compression only. इसका मतलब है कि जो उसमें Bending Moment होगा, Bending Moment हर जगह पे Truss में bending moment equals to zero everywhere. तो एक Truss है, Truss, Truss के कुछ कुछ पॉइंट्स होते हैं, जैसे कि उसमें जितने जॉइंट्स होंगे वो पिन जॉइंटेड होंगे, जितने मेंबर्स होंगे उनमें या तो टेंशन होगा या कंप्रेशन होगा। तीसरा होगा कि जो Bending Moment है हर मेंबर में ज़ीरो ही होगा, क्योंकि अगर किसी में Bending Moment इनकेस होता है, इनकेस किसी में Bending Moment होता है तो फ्रेम जैसा वर्क करने लगेगा, ठीक है। तो फ्रेम जैसा वर्क करने लगेगा तो Truss थोड़ा ना होगा, तो वो क्या हो जाएगा, वो एक फ्रेम हो जाएगा। अब एजम्पशन क्या है, तो इंट्रोडक्शन एक स्मॉल पार्ट है, Truss के बारे में कोई पूछे तो तीन चार लाइन आप लिख सकते हो। नेक्स्ट है कि एजम्पशंस। तो फर्स्ट एजम्पशन है कि all load must be applied only at the joint. Truss में हमें जो लोड्स हमेशा जॉइंट्स पे अप्लाई करने चाहिए, क्योंकि अगर हम बीच में मेंबर में अप्लाई करेंगे तो Bending Moment क्रिएट करेंगे, और Bending Moment क्रिएट करेंगे तो मतलब वो Truss के क्राइटेरिया को फुलफिल नहीं कर रहे होंगे, तो फुलफिल नहीं कर रहे होंगे तो वो Truss होगा नहीं, फ्रेम बन जाएगा। तो जो इसका एक जनरल आइडिया है कि जो ऑल मेंबर्स हैं must be applied only at the joints. दूसरा क्या है, all the members must be straight and connected by a smooth beam. ठीक है, तो all members are connected by a smooth beam, क्योंकि अगर नहीं होता है, ठीक है, इनकेस अगर कर्व होता है, मान लो स्ट्रेट Beam नहीं, तुमने कर्व Beam, आपने कर्व Beam लगा दी, कर्व Beam लगा दी तो जो कर्व Beam होगी तो उसमें फोर्स आएगा, फोर्स क्या होगा, force joint to joint force आएगा, तो वो क्या Bending Moment जनरेट करेगा, तो वो फिर से क्राइटेरिया फुलफिल नहीं करेगा, तो वो क्या होगा, वो भी, वो भी Truss नहीं होगा। तो हमें जो हमारा Truss मेंबर है वो भी हमेशा स्ट्रेट होना चाहिए और connected, pin to pin connected होना चाहिए। तीसरा, तीसरा होना चाहिए इसकी जो कुछ कंडीशंस हैं Truss की। सबसे पहली condition m equal to m equal to j minus three, m greater than two j minus three, m less than two j minus three. <clears throat> तो m equal to two j minus three है, हियर m क्या है, number of members, j number of joints, तो एम इक्वल होगा equal to two J minus three है, तो वो जो Truss होगा, इस Truss की प्रॉपर्टी होगी तो वो स्टेबल होगा और परफेक्ट है। और इस लेक्चर में हम वही डिटर्मिनेट होगा, उसी डिटर्मिनेट structure की हम लोग स्टडी करेंगे। और if M greater than two J minus three हो जाएगा तो मतलब मेंबर्स हमारे पास ज़्यादा है तो डिफिशियंट और अनस्टेबल Truss हो जाएगा। If M less than two J minus three है तो क्या हो जाएगा, तब वो इंटरनली रिडंडेंट Truss होगा। इंटरनली रिडंडेंट Truss मतलब उसमें मेंबर्स कम है, मेंबर्स हमें उसमें रिक्वायर्ड मतलब फोर्स देना है कहीं ना कहीं, ठीक है। अब नेक्स्ट हम Truss की Analysis किस तरह करते हैं। Truss की Analysis जनरली हम दो तरह से करते हैं। पहला मेथड है मेथड ऑफ जॉइंट और दूसरा मेथड ऑफ मेथड ऑफ सेक्शन। दोनों को अलग अलग हमने आगे बताया है कि कैसे सॉल्व करना है मेथड ऑफ जॉइंट से और कैसे, कैसे मेथड ऑफ सेक्शन से। तो जनरली हम जो Deflection ऑफ ट्रसेस में हम जिस पे आधारित है, जिस पे ये डिपेंडेंट है, वो कैस्टिग्लियानो थ्योरम है। तो वैसे जनरली कैस्टिग्लियानो थ्योरम दो तरह के, उसके दो थ्योरम्स होती हैं, Castigliano theorem first and Castigliano theorem second. तो as per first theorem deflection, as per first theorem deflection is the first partial derivative of total strain energy with respect to a load on a structure at any point gives deflection at that point. ठीक है, जैसा इसमें दिया del del equals to del U by del W, जिसमें यू क्या है, you strain energy है, डब्ल्यू क्या है, लोड। और कैस्टिग्लियानो थ्योरम सेकंड क्या है कि उसमें कैस्टिग्लियानो थ्योरम सेकंड का यूज किया जाता है लोड निकालने का, मतलब means P equals to P by W है, डब्ल्यू और पी सेम है, नोटेशन का डिफरेंस है बस, पी और डब्ल्यू सेम है, P equals to del U by del del. तो इसके लिए, और इसमें यू, यू क्या स्ट्रेन एनर्जी, स्ट्रेन एनर्जी का सिंपल फॉर्मूला आप पढ़ ही रखे हैं, U equals to summation P square L by two A, ये आपका सो में आप पढ़ रखे होंगी चीज़ें। जिसमें पी, पी क्या है, पी और डब्ल्यू सेम चीज़ें, ये क्या है, force in all member due to applied load W, length of each member, E modulus of elasticity, A area of member, area of cross section. तो डेल we वर्टिकल डायरेक्शन में deflection equals to del U by del W, तो डेल वी इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, summation P K L by A. इसमें के क्या है, इसमें के है force in all member due to vertical unit load at that joint, जिसमें जिस जॉइंट पे हमको वर्टिकल Deflection निकालना है, इसमें Deflection निकालना है, उस पॉइंट में यूनिट लोड लगा के जो फोर्सेज आएँगे ऑल मेंबर्स में उनको के से डिनोट करते हैं। ठीक है, थीटा क्या है, थीटा, थीटा का फॉर्मूला भी वही है same, summation P K L upon A. इसमें क्या है कि force in all member due to load one by A acting at all member. इसको भी आगे हम बताएँगे, एग्जाम्पल से भी सॉल्व करेंगे, तो जस्ट एक इंट्रोडक्शन टाइप में, एक इंट्रोडक्शन टाइप में है। इसको आगे हमने कंसेप्ट वाइज में डिनोट कर के रखा है, अभी आगे पढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड में।
अब जनरली जो Deflection ऑफ TRUSSES, इसमें हमारे जो क्वेश्चन आते हैं वो तीन तरह के कंसेप्ट में आते हैं। उन तीनों कंसेप्ट्स को मैं इस जगह पे स्लाइड में डिस्क्राइब कर रखा हूँ। और पहला है, उसमें पहला कंसेप्ट है कि जो अगर हमको Deflection ना किसी एक जॉइंट पे मीन्स वर्टिकल Deflection फाइंड करना है या हॉरिजॉन्टल Deflection फाइंड करना है, तो उसके लिए del equal to del U by del W use करते हैं। तो उसमें डेल वर्टिकल लगा है तो del V E means vertical direction, जैसे एक नीचे एग्जांपल टाइप में हम दे रखे हैं कि एक Truss बना है, उसमें ई पॉइंट पे हमको वर्टिकल Deflection, हमको Deflection उसमें बोला है find deflection at, find deflection at E, vertical deflection at E हमको फाइंड करना, del V equal to summation P K L by A E होगा। इसमें पी क्या होगा, ई पे पहले जो नॉर्मल हमारा Truss होगा, जो Truss होगा, Truss में पहले फोर्स निकालेंगे सारे मेंबर्स में, तो सारे फोर्सेस होंगे P, means A B member में फोर्स, बी सी मेंबर में फोर्स, ए ई मेंबर्स पर मेंबर्स में फोर्स निकालेंगे। फिर, फिर क्या है, फिर जो सेकंड हमको उसमें क्या करना है, सेकंड स्टेप में, सेकंड स्टेप में क्या करते हैं हम, फिर हम उसको सारे फोर्सेस उसमें जो लग रहे होते हैं उसको हटा के जिस जगह पे हमको Deflection फाइंड करना है उस जगह पे यूनिट लोड लगा के यूनिट लोड लगा देते हैं, और सारे मेंबर्स मतलब A B members, B E members, C E members, सारे मेंबर्स में हम फोर्स निकालते हैं ड्यू टू यूनिट लोड। जो यूनिट लोड लग रहा है उसके वजह से जो, जो फोर्सेज आ रहे हैं तो उसको हम डिनोट करते हैं कैसे। एल क्या है, एल है length of member, A area of cross section of member, E modulus of elasticity. तो del deflection at in vertical direction at E equals to summation P K L by A, ऐसे हम डिनोट कर लेते हैं। तो कंसेप्ट तो यही कि अगर हमको Deflection फाइंड करना है किसी जॉइंट पे तो मेथड एक ही है, उस पॉइंट पे यूनिट लोड। दूसरा कंसेप्ट क्या है कि दूसरा हमसे पूछ लिया, पूछ लेता है क्वेश्चन कि फाइंड Deflection या find relative displacement of two joints. कोई Truss दे देगा आपको, उसमें दो जॉइंट के बीच में बोल देंगे इनके बीच में यूनिट Deflection, हमको यूनिट डिस्प्लेसमेंट बताइए, रिलेटिव डिस्प्लेसमेंट बताइए। तो इसको, इसको फाइंड करने के लिए डेल फॉर्मूला सबके लिए सेम है, summation P K L by A, ये फॉर्मूला आपको याद रखना है हमेशा। और ये याद रखना है कि जहाँ जब भी इसमें डिस्प्लेसमेंट या Deflection की बात कर रहा हो तो यूनिट लोड लगेगा। तो अब जैसे इस, इस केस में हमको क्या करना हो, जैसे मान लीजिए जो एग्जाम्पल दिया हुआ है, एग्जाम्पल दिया हुआ है Truss, उसमें बोल रहा है कि find relative displacement of B. तो बी में अगर रिलेटिव डिस्प्लेसमेंट पूछेगा तो उसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले तो जो नॉर्मल हमको Truss क्वेश्चन में दिया रहेगा उसमें सारे मेंबर्स में फोर्स निकाल लेंगे ड्यू टू एक्टिंग लोड की वजह से। जैसे ये Truss दिया है इसमें डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू की वजह से हम सारा लोड निकालेंगे तो वो सारा पी हो जाएगा। उसके बाद हम क्या करेंगे, उसके बाद के निकालना रहेगा, क्योंकि फॉर्मूला समझ गई पी के एल बाई। फिर के निकालने के लिए हमको जो रिलेटिव डिस्प्लेसमेंट इनके बीच में करना है, निकालना है, उसमें यूनिट लोड लगा देंगे।
एक दूसरे के डायरेक्शन में। फिर उससे हम Truss में, उसमें हम फोर्स फाइंड कर लेंगे तो के मिल जाएगा, एल पता ही है, ए पता है और ई पता है, तो ऐसे डेल रिलेटिव Displacement हमको बी में मिल जाएगा, del equals to summation P K L by A E. अगर डेल माइनस में आता है तो हमने जो दोनों यूनिट लोड की डायरेक्शन लिए, जो मान लो हमने एक साइड में एक्टिंग करते हुए लिए, मीन्स कंप्रेशन में हम मान रहे हैं कि उस डायरेक्शन में कंप्रेशन हो रहा है, मतलब एक दूसरे के नियरेस्ट आ रहे हैं, तो वो अगर निगेटिव आता है तो मतलब हमने गलत डायरेक्शन लिया, मतलब उसके अपोजिट डायरेक्शन में लोड लगाना होगा। तो हम जब फाइंड जो लास्ट में देंगे, दिखाएंगे आंसर में, तो हम उसको अपोजिट डायरेक्शन में शो कर देते हैं। तो ये दो कंसेप्ट। तीसरा कंसेप्ट क्या है, तीसरे कंसेप्ट में हमसे पूछ लेता है कि हमको Truss दे दिया जाएगा, उसमें पूछ-, बोलेगा rotation of the member due to applied loading, कि मतलब वो कोई Truss है उसमें लोडिंग दी हुई है, उसकी वजह से बोल देगा कि, अ, इसमें, अ, हमको रोटेशन बताओ, कोई, कोई भी एक मेंबर बात कर देगा, तो उसमें भी theta equal to summation P A E, formula हर जगह यही यूज होना है Deflection इन TRUSSES में। तो अब जैसे नीचे क्वेश्चन एक एग्जांपल दिया हुआ, तो इसमें, अ, यूनिट, इसमें पहले आपको नॉर्मल Truss दिया रहेगा, समेशन सबकी तरह आपको फोर्सेस निकाल लेने हैं सारे मेंबर्स में। फिर आपको के के लिए, के के लिए इसमें क्या करना होता है, जिन, जिस मेंबर, जिस मेंबर में हमको रोटेशन बोला हो, तो वो एक मेंबर है तो दो जॉइंट्स होंगे उसमें, तो दोनों, दोनों जॉइंट्स में, एक जॉइंट्स में वन बाई ए, मतलब वन बाई ए, ए क्या है, ए है length of member, one by A, और दूसरे जॉइंट्स पे one by A opposite direction में फोर्स एक्ट करके और रिमेनिंग जितने फोर्सेस हैं उनको हटा के हमको फोर्स निकालने होते हैं। फिर वो पी के हो जाएगा, एल पता है और ई पता है, ए पता है, तो हमको ऐसे रोटेशन ऑफ मेंबर हमको मिल जाएगा। अब ये क्वेश्चन जो आपको दिख रहा है, ये जो आपका कंसेप्ट वन, कंसेप्ट वन पे डिपेंड करता है, जिसमें क्या था, उसमें एक किसी जॉइंट पे हमको वर्टिकल Deflection है हॉरिजॉन्टल Deflection पूछ रहा हो, तो वही है जैसे क्वेश्चन इसमें पूछ रहा है, आपको Truss दे दिया है, इसमें पूछ रहा है find vertical Deflection at joint B, तो vertical Deflection at joint B पूछ रहा है, तो means del V B, del V मतलब Deflection at in vertical direction at joint B, question summation P K L by E as usual, जैसा अभी पीछे बताया था आपको। तो अब इसमें पी निकालना है, फिर के निकालना है, फिर आपको चार्ट फॉर्म करना है, तो उससे आपको Deflection निकाल लेना है। सबसे पी निकालेंगे, पी निकाला, पी किसके से निकालते हैं, जो अप्लाइड लोडिंग उस Truss में होगी। जैसे इसमें टेन किलो न्यूटन की अप्लाइड लोडिंग है, टेन किलो न्यूटन की वजह से Truss मेंबर में फोर्सेस क्या क्या होंगे आप निकाल लेंगे, चाहे मेथड ऑफ जॉइंट से निकालिए चाहे मेथड ऑफ सेक्शन से निकाल लीजिए। और बाकी आपको पिछले पार्ट में आपने आपको हमने फोर्स निकालना बताया था। तो मेथड ऑफ जॉइंट और मेथड ऑफ सेक्शन से आप निकाल सकते हैं। जैसे टेन किलो न्यूटन है तो टेन किलो न्यूटन में तो बी सी सेक्शन है, उसके अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स का सिंबल लगेगा, एरो लगेगा, और तो क्या हो जाएगा B C cos forty five, B C sine forty five equals to ten, तो B C equals to ten root two. Same as अब जो बी सी हमको मिल जाएगा, बी सी मिल जाएगा तो हमको ए बी मिल जाएगा, वो बी सी साइन या कॉस फोर्टी फाइव पे, क्योंकि वो एंगल फोर्टी फाइव ही है, लेंथ सेम है, वन वन मीटर है। तो ऐसे हमको फोर्स मिल जाएगा पी, मतलब ए बी भी मिल गया और बी सी मिल गया। अब हमको के निकालना है, के के निकालना मतलब के के लिए हमको यूनिट लोड लगाना पड़ेगा किस जगह पे, जहाँ पे हमको Deflection चाहिए। तो हम हमको Deflection बी पे चाहिए तो यहाँ यूनिट लोड लगा देंगे और बाकी सारे फोर्सेस हटा देंगे। अब वन की वजह से ए बी और बी सी पे लोड निकाल लेंगे। ए बी और बी सी हमने लोड निकाल लिया, फिर क्या, फिर एक आप चार्ट फॉर्म करिए जिसमें एक टेबल में मेंबर हो, एक कॉलम, एक लोड हो, एक के की वैल्यू हो due to force, due to unit load, length of member और Deflection. तो मेंबर ए बी में क्या फोर्स, पी ए बी में फोर्स कितना आया था टेन, के की वजह से कितना आया था वन, लेंथ वन मीटर ही है, डेल इससे निकाल लेंगे, ऐसे बी से निकाल लेंगे और फिर दोनों को समेशन कर देंगे तो आपको Deflection एट जॉइंट बी मिल जाएगा। अब जैसे कभी कभी Deflection का फॉर्मूला हमारा है पी के एल बाई ए, तो पी एल बाई ए तो आपको पता है क्या होता है, वो एक Deflection ही होता है एक तरह से, और के मेंबर होता है। तो कभी कभी हमको क्या हो जाता है कि हमको Deflection दे देगा, किसी फॉर्म दे देगा, टेम्परेचर करेक्शन के, टेम्परेचर चेंज की वजह से जो हमको Deflection मिल रहा है या अप्लाइड लोड की वजह से, तो हमको, और कभी कभी दे देगा कि दोनों हो। तो उस केस में हमको अगर दोनों बोथ इफेक्ट प्रेजेंट है, अगर लोड इफेक्ट भी है और टेम्परेचर इफेक्ट भी है, तो हमको दोनों कंसिडर करना है, ठीक है। उस मेंबर में हमको दोनों की वजह से Deflection निकालना है और दोनों को ऐड करके उसका कॉमन Deflection होगा। तो इसके लिए जैसे मान लो हमको हमको किसी पॉइंट बी पे हमको वर्टिकल Deflection चाहिए तो del V B equal to summation P K L by A ही होगा, तो इसको हम के इंटू डेल वी लिख सकते हैं, del means deflection, K into deflection, और वो Deflection इक्वल टू होगा del one plus del two, ठीक है। डेल वन क्या होगा, लोड इज अप्लाइड, और डेल टू क्या होगा, इफ टेम्परेचर चेंजेस। तो अगर लोड अप्लाइड होगा तो Deflection क्या होता है, पी एल बाई ए, अगर Deflection वाला होगा तो अल्फा टी एल या अल्फा एल डेल्टा टी, ये आप पढ़े होंगे। तो अगर उसमें जैसा पूछेगा, अगर एक इफेक्ट की बात कर रहा है तो के डेल वन हो जाएगा, के या के डेल टू हो जाएगा, अगर दोनों की बात कर रहा है तो के del one plus del two हो जाएगा। अब हम नेक्स्ट कंसेप्ट पे आते हैं जो हमारा था रिलेटिव डिस्प्लेसमेंट वाला। तो उसका एक एग्जांपल है। तो उसमें क्या था, रिलेटिव डिस्प्लेसमेंट था, तो हमको जिस जॉइंट्स के बीच में रिलेटिव डिस्प्लेसमेंट हमको निकालना होता था तो हम यूनिट लोड वहाँ पे या तो अपोजिट डायरेक्शन में तो सेम डायरेक्शन में, हम प्लेस कर देते थे, फिर फोर्स निकालते थे। जैसे क्वेश्चन दिया हुआ है कि find displacement of joint E relative to joint H in the direction of H E, means H E direction में आपको निकालना है। तो अब इसमें आपको दिया गया क्या क्या, अब जैसे इसमें आपको यहाँ दिया गया अल्फा, अल्फा दिया गया आपको, टेम्परेचर दिया, दे दिया गया है और बोल दिया गया E J and I J of steel truss are subjected to temperature rise, मतलब जो और जो है, आ, मतलब ई जे और आई जे इनके अलावा, मतलब E G, G J, J G, G H, H I, ये सब इनमें टेम्परेचर नहीं हो रहा है, मतलब टेम्परेचर करेक्शन इनमें इसका मतलब है नहीं होगा, ठीक है, टेम्परेचर करेक्शन नहीं होगा और इसमें कोई फोर्स तो लग नहीं रहा है पूरे Truss में, तो इसमें क्या होगा, तो जो इसमें फोर्सेज होंगे ऑल मेंबर्स में जीरो होंगे एक्सेप्ट ई जे और जे आई, क्योंकि इसमें टेम्परेचर करेक्शन हो रहा है। तो टेम्परेचर टेम्परेचर करेक्शन होगा तो वहाँ पर Deflection क्या होता है, alpha T L, alpha T हो गया, अल्फा हमको पता है, टी पता है टेम्परेचर कितना राइज या फॉल हो रहा है, और एल लेंथ, लेंथ हमको पता है, तो हम Deflection at in the member E J निकालेंगे अल्फा टी एल से, जो हमको आया twelve into ten power minus six, जो कि अल्फा है, थर्टी टेम्परेचर है, एंड थ्री थाउजेंड जो कि थ्री थाउजेंड एम एम जो कि उसकी लेंथ है। तो इससे हमको Deflection in member E J मिल जाएगा। हमको Deflection इन आई जे निकालना है तो उसमें क्या हो जाएगा, वो भी अल्फा टी एल हो जाएगा। इसमें जो एल होगा वो थ्री थाउजेंड रूट टू का, तो हम इस ऐसे Deflection आई जे निकाल लेंगे। रिमेनिंग मेंबर्स में हमको Deflection नहीं होगा क्योंकि टेम्परेचर राइज वहाँ नहीं हो रहा, हो रहा है और कोई इसमें मेंबर और इस Truss में कोई भी एक्सटर्नल फोर्स नहीं लग रहा है। तो इससे हमको पी मतलब उसमें जो हमको डेल, डेल हमको मिल गया, हमको के निकालना है, के निकालना है, के टू डेल, क्योंकि हमको हमको पी एल बाई ए वाला जो Deflection था हमको मिल गया, तो क्योंकि यहाँ टेम्परेचर करेक्शन वाली बात हो रही है सिर्फ। फिर हमको क्या करना है, अब जैसे हमको के निकालना है, के के लिए क्या था रिलेटिव, तो हम मान लेते हैं कि ई और एच में सेम डायरेक्शन में एक वन किलो न्यूटन फोर्स लग रहा है। अब वन किलो न्यूटन फोर्स की वजह से सारे मेंबर्स में हम फोर्सेस निकाल लेंगे वन किलो न्यूटन की वजह से। मेथड ऑफ जॉइंट यूज़ कर लीजिए, चाहे मेथड ऑफ सेक्शन यूज़ कर लीजिए। जैसे इसमें साफ साफ दिख रहा है ई आई और एच आई, ये क्योंकि यहाँ इसमें कोई भी एक्सटर्नल फोर्स लग नहीं रहा है, तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे जीरो फोर्सेस आएगा, जीरो फोर्सेस आएगा। तो सेम ऐसे आप के निकालेंगे तो आपको फिर अब इसमें क्या आपको के और डेल की जरूरत थी, तो मेंबर ई जे आई जे सिर्फ इन्हीं दोनों में फोर्सेस हैं पहले तो, तो इन्हीं में मेन Deflection आया तो इन्हीं को कंसिडर करिए, बाकी कंसिडर करने की जरूरत ही नहीं है। तो इसमें के, पहले के की वैल्यू देख लीजिए, के की वैल्यू इनमें ई जे में है, और फिर डेल की वैल्यू लिख दीजिए, फिर दोनों का मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए, समेशन आपको मिल जाएगा। अब जैसे यहाँ पे Deflection ई एच डायरेक्शन में निगेटिव आ रहा है, तो मतलब हमने जो सेम डायरेक्शन में फोर्सेस लिए मतलब ये गलत है, ये हमको अपोजिट डायरेक्शन में लेना चाहिए था। अपोजिट डायरेक्शन में लेते तो निगेटिव नहीं पॉजिटिव आता। तो हमको जब हम फाइनल डायग्राम दिखाएंगे तो उसमें हम दिखाएंगे कि रिलेटिव डिस्प्लेसमेंट अपोजिट डायरेक्शन में हो रहा है, ठीक है, मतलब जो दोनों जॉइंट्स हैं वो अवे हो रहे हैं एक दूसरे से। अगर, अगर पॉजिटिव आता तो इसका मतलब था कि क्योंकि सेम डायरेक्शन में हो रहे हैं तो हम मान रहे हैं कि ई और एच मतलब एक दूसरे से अट्रैक्ट हो रहे हैं, मतलब, अ, attract to each, to each other. इसमें क्या है, इसमें ई एंड एच डायरेक्ट जो है joint away from each other हो रहे हैं, तो इसमें पॉजिटिव निगेटिव को हमेशा ध्यान रखना है। अब ये क्वेश्चन हमारा जो कंसेप्ट थ्री था जिसमें हम रोटेशन की बात कर रहे थे कि अगर किसी मेंबर में रोटेशन पूछ ले तो हमको उसको कैसे सॉल्व करना है, तो फॉर्मूला सब में सेम था, P K L by A. Depend करता है कि वहाँ पे आपसे अगर टेम्परेचर करेक्शन बात कर रहा है कि आ, दोनों टेम्परेचर लो, लोड के डिफ्लेक्ट Deflection दोनों बात कर रहा है या सिर्फ एक ही बात कर रहा है, तो ये आपको ध्यान रखना है जैसे अभी हम अभी बताया था। तो जैसे ये क्वेश्चन इसमें बोल रहा है find rotation of member A B. अब इसमें क्वेश्चन आपको सॉल्व करना, क्योंकि ऑब्जेक्टिव बनाना था, मान लो इस क्वेश्चन को ऑब्जेक्टिव उसको बनाना था, तो उसको सॉल्व करने के लिए उसने क्या कर दिया, इसमें इलोंगेशन दे दी मेंबर्स में, उसने सारे मेंबर्स में इलोंग दिए, तो आपका काम थोड़ा स्लो कम हो गया। आपको पी वाली पी मतलब फोर्स निकालने वाला काम आपको नहीं करना पड़ा, आपको पूरा निकालना नहीं पड़ा, डेल आपको उसने Deflection दे दिया पी के वजह से। तो जैसे दे दिया उसने माइनस टू, तो आप एक मान लीजिए कि माइनस इलोंगेशन, एक माइनस को मान लीजिए, को मान लीजिए कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, पॉजिटिव, पॉजिटिव साइन को मान लीजिए इलोंगेशन हो रहा है। तो अब इसके लिए आपके आपके लिए क्या बचा, आप डेल पता ही चल गया, आपको के निकालना है। तो के के लिए फिर हम हमको क्या करना था, जिस मेंबर में रोटेशन पूछे उसमें वन बाई ए दोनों जॉइंट्स में, एक में दोनों में एक दूसरे का अपोजिट डायरेक्शन में लगा दी। तो एक दूसरे का अपोजिट डायरेक्शन में जैसे A B A B member में पूछा तो तीन मीटर थ्री मीटर लेंथ है, तो दोनों में फोर्सेस क्या लग जाएंगे, one by A, one by A मतलब one by three thousand kilometre और उधर one by three thousand kilometre. तो इससे सारे मेंबर्स में हम फोर्स निकाल लेंगे, सारे मेंबर्स फोर्स निकाल लेंगे तो वैल्यू अपनी क्या हो जाएगी के। तो हम टेबल फॉर्म करेंगे, उसमें एक में मेंबर, एक में के वैल्यू, एक में डेल वैल्यू और लास्ट में रोटेशन ए बी। तो हमको सारे मेंबर्स का रोटेशन मल्टीप्लाई करके मिल जाएगा। तो theta A B equals to आया minus six by three thousand. अब यहाँ माइनस आ रहा है, माइनस आ रहा है तो मतलब हमने के लिए दिया था, मतलब ए बी को हमने जो रोटेशन दिया है, मतलब क्लॉकवाइज, हम, हम जैसा अपना फोर्स लगाए हैं क्लॉकवाइज हम मान रहे हैं कि क्लॉकवाइज रोटेशन हो रहा है। तो अगर क्लॉकवाइज हो रहा होता है तो plus six by three hundred three thousand आता। निगेटिव आ रहा मतलब जो ए बी डायरेक्शन का रोटेशन है वो anti clockwise six by three thousand होगा।
तो इस तरह ये चैप्टर Deflection ऑफ TrussES ख़त्म हो गया। सो प्लीज़ अगर आपको पसंद आया तो please, uh, like, share, comment, subscribe and press bell icon so you never get latest video notification. आपको पसंद आ रहा हो तो कमेंट में मेंशन करिए और किसी भी तरह का वीडियो चाहिए तो बताइए। Thank you.